इक्वाडोर में असल में घटना क्या है, कौन है ड्रग माफिया जिसको 34 साल की सजा सुनाई गई? और ये ड्रग माफिया साउथ अमेरिका के देशों में बड़े-बड़े माफिया इतने मजबूत कैसे हो जाते हैं कि जेल तोड़ दी और पूरी सरकार को हिला के रख देते हैं? जो अमेरिका पूरी दुनिया का उद्धारक बना पड़ा है तो वहां चिराग तले अंधेरा क्यों हो रहा है? अमेरिका उस ओर कभी कुछ कार्रवाई क्यों नहीं करता है? इन्हें अगर भागना ही था और ये भाग ही गए थे और इन्होंने नारा दे दिया था कि जेल में अत्याचार किया जा रहा है, तो मीडिया के स्टूडियो में घुसना और वहां पत्रकारों को गन पॉइंट पर लेना, इसकी क्या जरूरत है? या वो क्या संदेश इससे देना चाहते हैं? क्या इसे मैं नसीरुद्दीन शाह की वेडनेसडे फिल्म में मीडिया के किए गए इस्तेमाल से जोड़ सकता हूं? इन लोगों ने भी यही सोचा कि मीडिया का इस्तेमाल हमें करना है, क्योंकि हथियार हथियार तो सब चीजें ठीक हैं, लेकिन आज के जमाने में जो असल में जंग लड़ी जा रही है वो एक नैरेटिव, एक धारणा बनाकर मीडिया के जरिए ही लड़ी जा रही है, इसलिए लोग ये मीडिया के स्टूडियो में घुसे। राम मंदिर उद्घाटन में चारों शंकराचार्य ने जाने से इनकार कर दिया। वो कह रहे हैं कि भैया मंदिर अधूरा बना हुआ है तो उसका उद्घाटन कैसे हो सकता है और अधूरे मंदिर में कैसे प्राण प्रतिष्ठा की जा सकती है, और ये तो कोई मुहूर्त भी नहीं है, अगर करना है तो रामनवमी के मौके पर करना। लेकिन फिर भी पूरा मीडिया ऐसा लगता है सरकार के साथ खड़ा हुआ है और रात दिन घंटा बजा रहा है। दो घटनाक्रम बड़े महत्वपूर्ण हैं जो इजराइल में घटे हैं। पहला घटनाक्रम ये कि नेतन्याहू ने कहा कि अब जो भी कैबिनेट मीटिंग में शामिल होगा, चाहे वो मंत्री होगा चाहे वो कोई अधिकारी होगा, उसका पॉलीग्राफी टेस्ट कराया जाएगा, यानी कि सच जानने वाली मशीन पर उसको जांचा जाएगा। यही नहीं, जो मीटिंग में लोग शामिल हो रहे हैं जिसमें आईडीएफ का चीफ ऑफ स्टाफ भी बताया जा रहा है, उसकी भी दो सिक्योरिटी गार्ड से तलाशी दिलवाई गई है, लिवाई गई है कि कहीं वो कोई डिवाइस ना लेके आ जाए। तो मीडिया में खबरें जाने से इतने डर रहे हैं लोग, वैसे तो कुछ आता ही नहीं है मीडिया में।
धाकड़ खबर, बेखौफ जुबां, बेबाक अंदाज।
धाकड़ खबर में आपका स्वागत है। मैं आपके साथ हूं AKRAM REES KAHN। कलम पर बंदूक का पहरा है, ये बात आपने किसान नेता राकेश टिकैत को कहते हुए कई बार सुनी होगी, लेकिन लगता है ये पहरा सिर्फ भारत में ही नहीं है, पूरी दुनिया में हो गया है। ये बात इसलिए कही जा रही है क्योंकि कल से एक वीडियो सोशल मीडिया पर पूरी दुनिया में बड़ी तेजी से वायरल हो रहा है। लोग वीडियो देखकर आनंद भी ले रहे हैं, लेकिन आनंद का विषय नहीं है। मुद्दा सामने आया है लैटिन अमेरिका यानी कि साउथ अमेरिका के देश इक्वाडोर से। वहां पर एक ड्रग माफिया जेल तोड़कर भाग जाता है। उसके बाद पूरे देश के अंदर इमरजेंसी घोषित कर दी जाती है और उसके बाद जो सबसे पहली तस्वीर उभरकर सामने आती है वो होती है एक टीवी स्टूडियो की। वहां पर बंदूकधारी घुस जाते हैं और तमाम एंकर और एंकराइन को गन पॉइंट पर लेकर कब्जे में ले लेते हैं। इसके अलावा पूरे देश में क्या हो रहा है उस पर हम बात नहीं करेंगे, इक्वाडोर में खासकर, लेकिन मीडिया के साथ जो ये किया गया है इसे कैसे देखा और समझा जा सकता है? मीडिया को ही इन्होंने क्यों निशाना बनाया है, ये भी एक विषय होना चाहिए। और इसके अलावा पूरी दुनिया में मीडिया को लेकर किस तरीके की स्थिति वर्तमान हालात में, जहां इसराइल और फिलिस्तीन की जंग चल रही है उसके दौरान बनी हुई है, इन सब पर भी बात करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि हमारे साथ जियोपॉलिटिक्स पर अपनी पैनी नजर रखने वाले कृष्णकांत जी यानी के के जी, जो भारतीय वायुसेना के रिटायर्ड ऑफिसर हैं, फिर से एक बार जुड़ रहे हैं। बहुत शुक्रिया सर वक्त देने के लिए।
Thank you mister Akram.
मैं सवालों की शुरुआत करूं उससे पहले आपके सामने एक मंजर कशी करना चाहता हूं, यानी कि एक दृश्य रखना चाहता हूं। बीबीसी अरबी पर कल एक डिबेट शो हो रहा था, उसमें अंसार अल्लाह यानी जो हूती वाले हैं उनके प्रवक्ता को बुला लिया। बीबीसी के एंकर ने पूछा कि भैया तुम ये गाजा की लड़ाई में क्यों घुस रहे हो, तुम्हारा गाजा से क्या लेना देना है, तुम तो बहुत दूर बैठे हुए। तो उस पर अंसार अल्लाह के प्रवक्ता ने कहा कि बाइडन और ऋषि सुनक क्या बाथरूम में रहते हैं गाजा के, और ये जो इमानुअल मैक्रो है ये वहां पे चौकीदारी करता है, घास खोदता है क्या? तो इसी तरीके की टिप्पणी की गई है। तो मीडिया की आज क्या दुर्गत हो गई है, और आप इस जो ये तमाम तरीके की चीजें सोशल मीडिया पे वायरल हो रही हैं अंसार अल्लाह के प्रवक्ता को लेकर, इसे आप क्या कहना चाहेंगे?
मीडिया जब से शुरू हुआ है उस समय की स्थिति को छोड़ दें, लेकिन हाल फिलहाल में पिछले कई दशकों से कॉरपोरेट वर्ल्ड के अंदर में रहा है, चूंकि उसकी अपनी इतनी ताकत नहीं है। एनडीटीवी का उदाहरण ले, जिसके सारे शेयर को खरीद कर और उसके ऊपर अदानी हाविज काबिज हो गए हैं। और अब तो मतलब गोदी मीडिया कहें या खास तरह कहें, फॉक्स न्यूज वहां अमेरिका की कहें, बीबीसी भी कहीं से मुझे कहीं से बहुत स्वतंत्र मीडिया नजर नहीं आता है। और बड़ा अच्छा जवाब दिया हूतियों ने और बाकी लोगों ने, जहां था हूतीज ने और बाकी लोगों ने जो दिया। और मीडिया आज सरकार का, यानी जो सत्ता में है उनका पूरी की पूरी दलाली में प्रवेश हो चुका है। सोशल मीडिया में भी सरकार का काफी हद तक कब्जा है, केवल पैसे ही से नहीं बल्कि कानून के द्वारा भी। और आप जैसे लोग जो सोशल मीडिया पे इंडिपेंडेंटली काम करने की कोशिश कर रहे हैं, बड़ी ही तारीफ करनी होगी कि कुछ न कुछ तो जनता के पास सही न्यूज जा रहा है, सही एनालिसिस जा रहा है। जी
सही कह रहे हैं आप, जब तक दुकान चल रही है पहुंचाते रहेंगे, क्योंकि अखबार की दुनिया में थे, वहां पे काम नहीं करने दिया गया तो यहाँ पे आ गए, यहाँ पे काम नहीं करने देंगे तो कुछ और जो है विकल्प निकाला जाएगा। लेकिन बात मीडिया के हालात पर कर रहे हैं तो अब रुख करते हैं इसराइल का। जो फॉरेन प्रेस एसोसिएशन है वो पहुंची सुप्रीम कोर्ट और उसने इसराइल के सुप्रीम कोर्ट में एक अर्जी दाखिल करके कहा कि साहब ये आईडीएफ वाले अपने साथ ले जाते हैं और जो चाहते हैं वही कवर करने देते हैं, अपने बाद नहीं जाने देते और अपने से अलग नहीं जाने देते, ये पाबंदी जो लगी हुई है इसको हटा दीजिए। तो वहां की सुप्रीम कोर्ट ने बड़ा दिलचस्प जजमेंट दिया। उन्होंने कहा साहब ये तो आपकी सुरक्षा के लिए किया जा रहा है।
जी हाँ, सुरक्षा के लिए दिया जा रहा है। सौ से अधिक पत्रकारों को इजरायलीज ने जानबूझ के मारा। इस युद्ध के पहले भी उन्होंने मारा हुआ स्पष्ट है। सऊदी अरबिया के की सत्ता ने भी तुर्की में जाके उस पत्रकार को जो अमेरिकी था उसकी कुट्टी कुट्टी काट दिए, मार दिए। पूरे विश्व में चल रहा है। हमारे यहाँ भी किस तरह से पत्रकारों के साथ हो रहा है वह नजर आ रहा है। और जहां तक न्यायालय की बात है, आज केवल इजराइल ही नहीं, विश्व के कई अधिकांश न्यायालयों में, हमारे देश में भी यह सरकार के साथ है, पूंजीपति वर्ग के साथ है, जनता के साथ नहीं है। और घुमा फिरा के वही तकरीबन एक दो छोड़ दे एक्सेप्ट जो एग्जाम्पशन में है, बाय एंड लार्ज यह वही देते हैं वर्डिक्ट जो सरकार चाहती है, जो सत्ताधारी दल चाहती है। जी
बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, सत्ताधारी दल जो चाहते हैं वही ये वर्डिक्ट देते हैं। तभी तो यूक्रेन के पत्रकारों को पुलित्जर अवार्ड दिया जाता है, क्योंकि वो लोग रूस से जंग को कवर कर रहे हैं। लेकिन जिस गाजा में आपने अभी बताया कि सौ से ज्यादा पत्रकार मर चुके हैं, बल्कि अल जजीरा के एक पत्रकार के तो परिवार के कई लोगों को कई बार मौत के घाट उतार दिया गया, लेकिन फिर भी वो जांबाजी का परिचय देते हुए पत्रकारिता कर रहे हैं। उनको पुलित्जर अवार्ड देने की कोई बात नहीं होती है सर।
उनको तो नहीं देंगे। मैं इन पत्रकार पर इतना तो कह दूं कि बड़ा दुख हुआ मुझे, मैंने देखा उनका वीडियो और काम करते हुए पूरे परिवार को उनके खत्म कर दिया गया बच्चे के साथ। खैर, उनकी हमारी हार्दिक शुभकामनाएं और हमारे तरफ से क्रांतिकारी अभिनंदन। जहां तक यूक्रेन में या इसराइल में है, जिन पत्रकारों को पुलित्जर अवार्ड कोलंबिया यूनिवर्सिटी द्वारा या ऐसे जैसे भी अवार्ड दिया जा रहा है, उनको दिया जा रहा है जो खुलेआम झूठ बोल रहे हैं। एक उदाहरण ले लें कि बूचा मासाकर जो यूक्रेन में first phase of special military operation में जब रशियन आर्मी कीव यानी यूक्रेन की राजधानी तक पहुंच गए थे, तो ब्रिटिश इंटेलिजेंस जो बाद में भंडा भी फूट गया, उनके द्वारा कहने पर कुछ लोगों को जो मारा गया था, जिसमें सैनिक थे, और कुछ लोगों को इस को यूक्रेनियन आर्मी ने मारा था, उनको दिखाकर पूरे विश्व में हंगामा मचाया कि रूस ने एक हत्याकांड किया है, जनसंहार किया है बुचा में, जो कि वास्तव में था ही नहीं, और उसके आधार पे उन्हें पुलित्जर अवार्ड दिया गया। और ऐसे लोगों को जैसे मारियोपोल में जो कुछ महीने पहले, मतलब कई महीने पहले वो ध्वस्त हो चुका है, गिर चुका है और रशिया ने वहां फिर से कैप्चर कर लिया है, और वहां पे एक औरत को जो प्रेग्नेंट थी उनको बचाने का काम किया। अच्छी बात है, प्रशंसनीय है इस पत्रकार के लिए, लेकिन उसके लिए ठीक है मान लेता हूं, लेकिन बाकी सब बिल्कुल झूठ फसाद को दिखाने के लिए इन लोगों को पुलित्जर अवार्ड इसलिए दिया जाता है कि उस झूठ को पर कोई संदेह ना व्यक्त करे कि भाई देखो इसे तो अवार्ड तक मिला है, सही खबर होगा, और ये पूरे विश्व में हो रहा है। जी
बिल्कुल आप सही कह रहे हैं कि कातिल ही मुहाफिज है, कातिल ही सिपाही है, पत्थर की अदालत में शीशे की गवाही है, जो चाहे वो कर लीजिए। अब रुख करते हैं इक्वाडोर का। इक्वाडोर में असल में घटना क्या है, कौन है ड्रग माफिया जिसको 34 साल की सजा सुनाई गई? और ये ड्रग माफिया साउथ अमेरिका के देशों में बड़े-बड़े माफिया इतने मजबूत कैसे हो जाते हैं कि जेल तोड़ दी और पूरी सरकार को हिला के रख देते हैं?
जहाँ तक लैटिन अमेरिका या साउथ अमेरिका की बात है, उनकी कुछ अजीब ही कहानी है। एक शब्द में इतना बताऊँ कि 2007 से ही उनके यहाँ तथाकथित ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी सोशलिज्म का हवा था, जो कि तकरीबन ध्वस्त हो चुका है, क्योंकि उसका वास्तव में समाजवाद से वैसे ही लेना देना नहीं था, जैसे हमारे यहाँ समाजवादी पार्टी है या बसपा है, भारतीय आ, समाजवादी पार्टी नहीं, आ, जो मायावती जी का है, जो भी हो छोड़िए। तो इस इक्वाडोर में आते हैं। इक्वाडोर वैसे कहें तो साउथ अमेरिकन कॉन्टिनेंट के जहाँ अधिकांशतः, एक उदाहरण दे देता हूँ, अधिकांशतः देशों में जहाँ violence, drug mafia, sex trafficking वगैरह वगैरह भयानक है, और 2000 से 2017 यानी 17-18 वर्षों में 25 लाख लोगों की हत्या हुई। आप अंदाजा लगा सकते हैं कि किस तरह की सिचुएशन है वहाँ पे। और वहाँ पे इक्वाडोर में इनमें सबसे निचली पायदान पे, बहुत ज्यादा नहीं होने के बावजूद, और यह जिनकी चर्चा आपने की फीटो, और ये सबसे बड़े माफिया हैं ड्रग के और हत्या करने के, प्राइवेट, मतलब ये लोग आ, वो लेते हैं कि भाई तुम ठेका लेते हैं कि हम इनकी हत्या करेंगे। इनकी मदद बाहर से भी होती है, दूसरे देशों से भी, अमेरिका तक में भी इनका जाल फैला हुआ है, यह अमेरिकी पूंजी इनके पास लगी हुई है। और ये लोग जेल में एक हंगामा होता है, एक राइट होता है, और उसमें ये लोग भाग जाते हैं। वहाँ सब कहा जाता है गायब होते हैं, गायब नहीं, ये लोग भाग गए। और बड़ी ही नृशंस हत्या की वहाँ के सिपाहियों को, जो जेल अधिकारी वगैरह थे उनकी। हालाँकि उन लोगों ने इनके ऊपर काफी टॉर्चर किए होंगे, इसमें संदेह नहीं है, दोनों तरफ से मेरी सहानुभूति किसी के प्रति नहीं है। और निकलने के बाद से इन्होंने, परसों निकले थे, कल के बाद से इन्होंने काफी हंगामा किया, कई जगह पर इन्होंने आक्रमण किए, दर्जनों लोगों का मार दिया बड़ी बेरहमी से। और यह इन्होंने नारा दिया कि जेल में तुम अत्याचार करना बंद करो, ऐसे जैसे कि ये लोग एक सही में सामाजिक इशू को लेकर, समस्या को लेकर सामने आ रहे हैं। ये लोग एक्चुअली बिना दिल के बेरहम वाले पैसे पे काम करने वाले गुंडे लोग हैं, अपराधी लोग हैं।
जी।
जी,
जो अमेरिका पूरी दुनिया का उद्धारक बना पड़ा है, तो वहाँ चिराग तले अंधेरा क्यों हो रहा है? अमेरिका उस ओर कभी कुछ कार्रवाई क्यों नहीं करता है?
हालांकि अमेरिका का वॉर ऑन ड्रग्स, जैसे उसने वॉर ऑन टेररिज्म ये सब नारा देता है, तो ड्रग को पैदा करने में, फैलाने में अमेरिका नंबर वन है। उदाहरण के लिए जब अफगानिस्तान में उसकी सत्ता थी तो अफगानिस्तान एक तरह से सबसे बड़ा हब सेंटर पूरे विश्व का बना था, जहां से कि ड्रग्स जाते थे, जिस तरह का भी हो, अफीम हो, गांजा वगैरह वगैरह हो। हालांकि यह भी बता दूं कि अफगानिस्तान में तालिबान आने के बाद से उसने औरतों को तो वापस घर भेज दिया, लेकिन इस ड्रग का उत्पादन करीब उसने 90 से पंचानवे प्रतिशत बंद कर दिया, जो भी उसको जितना भी घाटा हो। तो अमेरिका एक्चुअली वो काम करता है कि जहां वो शुरुआत करता है, जैसे तालिबान उसने बनाई, तालिबानियों को मारो, आईएसआईएस बनाई उनको मारो, ड्रग माफिया बनाई फिर उनको मारो, ताकि दोनों तरफ से उनका काम चलता रहे। और यहाँ पे जहां तक साउथ अमेरिका है, उसको कहता है कि वह तो हमारा आंगन है, वहां पर विदेशियों को नहीं आना है, वहां हमारा एकाधिपत्य है, वह हमारा अधिकार है और हम किसी भी तरह से वैसे लोगों को नहीं बढ़ने देंगे जो वहां पे राष्ट्रवाद की बात करते हैं, अपने संपत्ति को हमें लूटने का मौका नहीं मिल-, देने देते हैं। कहते हैं कि फ्री वर्ल्ड मार्केट होना चाहिए और जबरदस्ती अपनी दादागिरी वहां तय करते हैं। जी।
बिल्कुल आप सही कह रहे हैं कि दुनिया के लिए कुछ और चेहरा है और अपने अगल-बगल के देशों के लिए कुछ और चेहरा है। लेकिन अब बात करते हैं उस वीडियो की जिसको लेकर पूरी दुनिया में सवाल खड़े हो रहे हैं। इन्हें अगर भागना ही था और ये भाग ही गए थे और इन्होंने नारा दे दिया था कि जेल में अत्याचार किया जा रहा है, तो मीडिया के स्टूडियो में घुसना और वहां पत्रकारों को गन पॉइंट पर लेना, इसकी क्या जरूरत है या वो क्या संदेश इससे देना चाहते हैं?
असल में जब ये वहां से भागे तो इनकी जो माफिया गैंग था, इसके साथ साथ 20-21 और भी कुल 22 ऐसे थे जो कि आपस में इनका संबंध होगा, और इन्हें मौका मिला कि सरकार को झुकाए।
हम्म।
इन्होंने पूरे देश में हंगामा सा कर दिया और एक मैसेज देना चाहते थे सरकार को मीडिया के माध्यम से, जहां पर जैसा आपने कहा ये वहां भी घुस गए, वहां के पत्रकारों को भी इन्होंने गिरफ्तार कर लिया, हालांकि उनको मारा नहीं है, उनके, उनके ऊपर ज्यादा दबाव नहीं डाला है और तुरंत ही बंद भी हो गया।
हम्म। हम्म।
तो मुख्य मुद्दा जहां तक लगता है मीडिया के विरोधी नहीं है, लेकिन उसी मीडिया के माध्यम से जो इनके खिलाफ कभी बातें करती थी, आज ये लोग पूरे देश को, इनकी सरकार को बताना चाहती है कि देखो भाई हम आ गए हैं।
हम्म।
हालांकि सरकार जो एक सेंट्रिस्ट है, थोड़ा सा लेफ्ट की तरफ झुकाव है, हल्के से वामपंथी या जनता के प्रति कहते कम है, उन्होंने कहा है, उनके चीफ ऑफ आर्मी ने भी कहा है कि हम इनको छोड़ेंगे नहीं, पार्लियामेंट ने भी इनका साथ दिया है और वहां के राष्ट्रपति ने कहा है कि इस इनको मारने में कोई कसर मत छोड़ना, थोड़ा सा यदि मानवीय अत्याचार भी होता है तो हम उसको अनदेखा कर देंगे।
हम्म।
ठीक वैसे ही जैसे नेतन्याहू ने अपने सैनिकों को कह रखा है, छूट दे रखी है हमास के खिलाफ और गाजा पट्टी में आम जनता के खिलाफ। जी।
क्या इसे मैं नसीरुद्दीन शाह की वेडनेसडे फ़िल्म में मीडिया के किए गए इस्तेमाल से जोड़ सकता हूँ? इन लोगों ने भी यही सोचा कि मीडिया का इस्तेमाल हमें करना है, क्योंकि हथियार हथियार तो सब चीजें ठीक हैं, लेकिन आज के जमाने में जो असल में जंग लड़ी जा रही है वो एक नैरेटिव, एक धारणा बनाकर मीडिया के जरिए ही लड़ी जा रही है, इसलिए लोग ये मीडिया के स्टूडियो में घुसे।
नसीरुद्दीन शाह की पूरी फ़िल्म नहीं देखा हूँ, लेकिन हल्का सा कटिंग ज़रूर देखा है। आप सही कह रहे हैं। आज पूरे वर्ल्ड भर में अमेरिका, ब्रिटेन और नेटो, यूरोपियन यूनियन के नेतृत्व में, जिसका असर हम भारत, इजराइल और बाकी अन्य देशों में देखें, इंफॉर्मेशन वॉरफेयर एक युद्ध का एक सामान्य नियम बन गया है, बहुत बड़ा, बहुत मज़बूत बन गया है। इसी के साथ साथ साइकोलॉजिकल ऑपरेशन, यानी साइकोलॉजिकली मानसिक रूप से जनता को बीमार करना, उन्हें धर्म में फंसाना, उन्हें उस मुद्दे से अलग करना जिसके लिए उनको वास्तव में लड़ना चाहिए था, जैसे बेरोजगार, शिक्षा, घर वगैरह वगैरह। और इसी को हाइब्रिड वॉर कहते हैं। आज यूक्रेन में और गाजा पट्टी में जो लड़ाई चल रहा है उसमें इंफॉर्मेशन वॉरफेयर, जैसे आपने इस अवार्ड की बात की पत्रकारों के लिए, देखिए किस तरीके से, और यह बिलियन डॉलर का बिज़नेस बन चुका है पूरे विश्व भर, बिलियन बिलियंस, अरबों खरबों का ये बिज़नेस बन चुका है, जिसमें इनका ग्रिप है, इनका कंट्रोल है। किसी भी आप सोशल मीडिया में जाएँगे देखेंगे इनका प्रचार हो रहा है, इनका वहाँ।
बिल्कुल बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं, मैं आपको रोक रहा हूं क्योंकि एक सवाल मेरे जहन में यहां बहुत ही महत्वपूर्ण आ रहा है।
जी जी,
राम मंदिर उद्घाटन में चारों शंकराचार्य ने जाने से इनकार कर दिया। वो कह रहे हैं कि भैया मंदिर अधूरा बना हुआ है तो उसका उद्घाटन कैसे हो सकता है, और अधूरे मंदिर में कैसे प्राण प्रतिष्ठा की जा सकती है, और ये तो कोई मुहूर्त भी नहीं है, अगर करना है तो रामनवमी के मौके पर करना। लेकिन फिर भी पूरा मीडिया ऐसा लगता है सरकार के साथ खड़ा हुआ है और रात दिन घंटा बजा रहा है।
यह तो स्पष्ट है, बिल्कुल स्पष्ट है। ये चारों धर्माचार्य और जो बाकी लोग जो नहीं जा रहे हैं, उन्हें नजर आ रहा है कि धर्म का दुरुपयोग हो रहा है, लेकिन धर्म का सदुपयोग अब होने जैसा हमारे देश में कुछ बचा नहीं है। और जहां तक सरकार, media, judiciary, social media, police और जितने भी हैं आपके सीबीआई और ईडी, जितने भी हैं, ये सारे के सारे कुछ चंद पूंजीपतियों के निरीक्षण में, उनके आदेश के हिसाब से काम करें। जी हाँ, मैं आदेश शब्द का इस्तेमाल कर रहा हूं। वह सीधे की सीधे इनसे ये काम करवा रहे हैं। कुछ छोटे मोटे इधर उधर एक्सेप्शन को, अपवाद को छोड़ दे तो आज भारत में इसी को हम कहते हैं कि फांसीवाद या नाजीवाद, जो सेकेंड वर्ल्ड वॉर के पहले जर्मनी या इटली में था, उसका भारतीयकरण हो चुका है और भारत में नजर आ रहा है। जी
भारतीयकरण के साथ साथ कुछ इजरायलीकरण पर भी बात कर लेते हैं। दो घटनाक्रम बड़े महत्वपूर्ण हैं जो इसराइल में घटे हैं। पहला घटनाक्रम ये कि नेतन्याहू ने कहा कि अब जो भी कैबिनेट मीटिंग में शामिल होगा, चाहे वो मंत्री होगा चाहे वो कोई अधिकारी होगा, उसका पॉलीग्राफी टेस्ट कराया जाएगा, यानी कि सच जानने वाली मशीन पर उसको जांचा जाएगा। यही नहीं, जो मीटिंग में लोग शामिल हो रहे हैं जिसमें आईडीएफ का चीफ ऑफ स्टाफ भी बताया जा रहा है, उसकी भी दो सिक्योरिटी गार्ड से तलाशी दिलवाई गई है, लिवाई गई है कि कहीं वो कोई डिवाइस ना लेके आ जाए। तो मीडिया में खबरें जाने से इतने डर रहे हैं लोग, वैसे तो कुछ आता ही नहीं है मीडिया में।
सबसे पहले ये भी बता दूं कि नेतन्याहू पे खुद ही कई आपराधिक मामले उनके बेटे पर भी है, लेकिन वहां की संविधान कहता है कि जब तक वो प्रधानमंत्री उन पे यह कानूनी कार्रवाई नहीं की जाएगी, इसीलिए वह जुडिशियल रिफॉर्म करवा रहे हैं ताकि उसको कंट्रोल में करें, जैसे भारत या अन्य देशों में हो रहा है और जिसके खिलाफ लाखों लाख इजरायली जनता सड़क पे थी।
हम्म
दूसरी बात, जहां तक इस पॉलीग्राफिक टेस्ट की बात है, यह अवैज्ञानिक है, यह सही में नहीं है, वो झूठ कबूल करवाने की मशीन, यह एक अफवाह है। इस पे कि आप उसका टेम्परेचर देख रहे हैं, बोलने का तरीका देख रहे हैं, पसीने आ रहे हैं कि नहीं बोलते वक्त, यह सब अभी तक वैज्ञानिक रूप से पूरे नहीं हो सके।
हम्म
तीसरी बात ये, यह ऐसे तानाशाह जो बिल्कुल अकेला थकेला पड़ गया, अपने ही जो कैबिनेट मंत्री उन पर भरोसा नहीं, इनके साथ अब भला कौन बचा हुआ है, कोई नहीं बचा हुआ, इनको रात में भी नींद आती कि नहीं आती है। यह यह सब यह सब
नहीं, आर्मी चीफ की तलाशी लिवाना, और आर्मी चीफ ने जब ऐतराज किया, नेतन्याहू ने कहा कि भैया मैंने भी कराया है, तुम भी करा लो, क्योंकि यहां से खबरें लीक हो रही हैं।
खबरें लीक तो हो रही है, खबरें लीक केवल इनके कारण नहीं कि इनके दुश्मन घुसे हुए हैं, खबरें लीक इसलिए भी हो रहे हैं कि इनके पास अमेरिकी लोग आ रहे हैं जो आपस में बात कर रहे हैं, वहां से भी खबरें लीक हो रही हैं। खबरें केवल इन्हीं कारण थोड़ी हो रही है।
हम्म
और जो तुम कर रहे हो उसका अंदाजा भी लग रहा है कि तुम अगले अगला कदम तुम्हारा क्या होगा, तुम क्या करने जा रहे हो, लोगों को पता चल रहा है, पत्रकारों को पता चल रहा है, बाकी लोग मूर्ख नहीं है। जैसे आपने शुरू में ही उदाहरण उदाहरण दिया हूतीस का, जो उन्होंने बीबीसी को जवाब दिया, हम लोग मूर्ख नहीं है, हम नहीं समझ सकते कि तुम क्या कर रहे हो।
हम्म
जी,
हम्म लेकिन मुझे ये खबर, मैं फिर आपसे इस पे सवाल उठाना चाहता हूं और कुछ रिएक्शन चाहता हूं कि अपने चीफ ऑफ स्टाफ आर्मी के उनकी जांच कराना, मुझे जब ये खबर पढ़ने को मिली तो मुझे लगा कि क्या करूं, मैं कहां ले जाऊं अपने कॉन्फिडेंस को इस खबर को पढ़ने के बाद।
इस पे तो मैं यही कहूंगा कि दुनिया में हर जगह जहां अमेरिका मिलिट्री कू करवा रहा है, सैनिक उठा पटक करवा रहा है और अपने हाथ अपने उसमें ले रहा है, तो इजराइल की सेना क्यों नहीं नेतन्याहू जैसे भ्रष्ट और एकदम गया गुजरा, उसकी आगे कोई भविष्य नहीं, उसको हटा दे।
हम्म
नेतन्याहू ऐसे लोगों को अब कहीं से भी जेल के अलावा कोई और जगह नहीं मिलना चाहिए। जी,
बिल्कुल आपने सही कहा कि पूरी दुनिया में सेना बड़ी उथल पुथल मचाए पड़ी है। हमारे यहाँ भी देखिए बगल वाले देश पाकिस्तान में नवाज शरीफ को लाने की तैयारी हो चुकी है, इमरान खान को अंदर डाल दिया गया। तो इसराइल की सेना आखिर कब अपना गौरव जगाएगी और कब नेतन्याहू को अंदर डालने का काम करेगी या अमेरिका ये काम कराएगा? बने रहिएगा धाकड़ खबर के साथ। आपने बहुत सारे विषयों पर बहुत सारी चीजें बहुत अच्छे से क्लियर की है, वक्त दिया, फिर आपके साथ किसी और मुद्दे पर जुड़ने की कोशिश करेंगे। धन्यवाद।
Thank you mister Akram.